अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है tuberculosis, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, तो वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक tuberculosis. डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि tuberculosis क्या है। Tuberculosis एक बैक्टीरियल बीमारी है और जिस्म में सबसे पहले जिस जगह को ये मुतासिर करता है ये बीमारी, तो वो हमारे फेफड़े होते हैं। अगर इसका इलाज वक्त पर ना किया जाए तो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को ये इफ़ेक्ट कर सकता है, मुतासिर कर सकता है, जिसमें शामिल हैं गुर्दे, और वहाँ पर जाकर ये गुर्दों का tuberculosis काज कर सकता है। इसके अलावा दिमाग को भी ये मुतासिर कर सकता है, आंतों को मुतासिर कर सकता है और हड्डियों को भी मुतासिर कर सकता है। ये इंतहाई मोहलिक किस्म की बीमारी है, अगर इसका वक्त पर इलाज न किया जाए तो ये इंसान की जान ले सकता है। अभी हम बात करेंगे कि इस tuberculosis बीमारी की वजह क्या चीज़ बनती है कि इंसानों में ये बीमारी हो जाती है। तो जो सबसे पहली जो वजह है जिसका हमने अभी जिक्र भी किया, वो एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है Mycobacterium tuberculosis. और मज़े की बात यह है कि ये बैक्टीरिया ना तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में आता है ना ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में आता है। और उसकी जो वजह है वो ये है कि इसका जो सेल वॉल होता है वो बहुत यूनिक होता है, क्योंकि उसमें माइकोलिक एसिड मौजूद होता है जो कि बाकी बैक्टीरियाज में मौजूद नहीं होता। अगर हम बात करें कि इस tuberculosis बीमारी की कितनी अकसाम हैं, तो इसकी दो अकसाम हैं। पहली किस्म को कहा जाता है active tuberculosis यानी फ़आल tuberculosis, और दूसरे टाइप को कहा जाता है latent tuberculosis यानी कि खामोश और छुपा हुआ tuberculosis. अगर हम बात करें active tuberculosis की, तो इसमें जो बैक्टीरिया मरीज़ के जिस्म में होता है वो बहुत तेज़ी से तादाद को अपने बढ़ाता है और साथ में बाकी जितने भी हिस्से होते हैं जिस्म के या ऑर्गन्स जो होते हैं तो उसको भी ये बीमारी में मुतासिर होना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा active tuberculosis में जो बीमारी की अलामात होती हैं तो वो भी आना शुरू हो जाती हैं। अगर हम बात करें latent tuberculosis यानी खामोश या छुपे हुए tuberculosis की, तो इसमें मरीज़ के जिस्म में tb का बैक्टीरिया मौजूद होता है, लेकिन वो इतना तेज़ी से अपने तादाद को नहीं बढ़ाता, खामोश होता है और ना इस मरीज़ में बीमारी की कोई अलामात होती हैं। लेकिन अगर इस latent tuberculosis का इलाज न किया जाए तो ये latent tuberculosis भी तब्दील हो सकता है active tuberculosis में। अभी हम बात करेंगे कि ये जो Mycobacterium tuberculosis या जो tuberculosis की बीमारी होती है तो ये एक इंसान से दूसरे इंसान में किस तरह से मुंतकिल हो सकती है।
तो सबसे पहले नंबर पर जो चीज़ है वो ये है कि जब बीमार जिसे tuberculosis होता है, जब वो छींकता है या खांसता है तो उसके मुंह से जो थूक में ज़रात निकलते हैं, जो थूक निकलता है तो वो हवा में, हवा की मदद से दूसरे इंसान के तनफ़्फ़ुसी निज़ाम में चला जाता है और उसमें भी फिर tuberculosis का बायस बन सकता है। या अगर कोई शख्स ऐसा दूध पिए ऐसे जानवर का जिसको ठीक तरह से उबाला ना जाए, ठीक तरह से उसे गर्म ना किया जाए और शायद उसमें ये tuberculosis का बैक्टीरिया हो तो भी ये इंसानों में मुंतकिल हो सकता है। तो इसलिए जब भी कच्चा दूध लिया जाए या पिया जाए तो उसे अच्छी तरह से उबाल कर पीना चाहिए। अभी बात करेंगे कि जिस मरीज़ को tuberculosis हो जाता है तो उसमें कैसी अलामात होती हैं। तो सबसे पहले नंबर पर है कि ऐसे मरीज़ को रात के टाइम पर बहुत ज़्यादा पसीना आना शुरू हो जाता है, बुखार होता है ऐसे मरीज़ को, मुसलसल वो खांसता रहता है, उसका वज़न दिन ब दिन कम होता रहता है, भूख ऐसे मरीज़ों की बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, मरीज़ को बहुत ज़्यादा ठंड लगती है और जब मरीज़ खांसता है तो खांसने के दौरान उसके मुंह से खून निकलता है या फिर बलगम में खून निकलता है। अभी बात करेंगे कि तशख़ीस के लिए हम कौन से टेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं tuberculosis की तशख़ीस के लिए। तो सबसे पहले नंबर पर है mantoux test या इसे tuberculin skin test भी कहा जाता है। दूसरे नंबर पर है हमारे पास अगर मरीज़ का खून लिया जाए और उसके खून में आईजीएम और आईजीजी एंटीबॉडी की डिटेक्शन की जाए आईसीटी मेथड या स्ट्रिप मेथड की मदद से, और इसमें जो इम्पोर्टेंट एंटीबॉडी होती है जो हमें फ़आल यानी active tuberculosis का बताती है तो वो आईजीएम एंटीबॉडी होती है। इसके अलावा हम टेस्ट करते हैं ziehl neelsen staining का, जिसे zn staining भी कहा जाता है। इसके अलावा पीसीआर यानी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन टेस्ट भी किया जाता है, स्पूटम कल्चर किया जाता है, एक्सरे किया जाता है और लास्ट में जो सबसे अहम और मखसूस टेस्ट है इस बैक्टीरिया के लिए तो वो है इंटरफेरॉन गामा रिलीज एसे, जो कि बहुत मखसूस टेस्ट है, बहुत स्पेसिफिक टेस्ट है Mycobacterium tuberculosis की तशख़ीस के लिए। अभी हम बात करेंगे कि इस tuberculosis की बीमारी से हम ख़ुद को कैसे रोक सकते हैं या ख़ुद को कैसे बचा सकते हैं। तो हमेशा मास्क का इस्तेमाल करें। अगर घर पर कोई ऐसा tuberculosis का बीमार मौजूद है तो नॉर्मल लोगों को भी मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरा ये कि ऐसे मरीज़ों को समझाना चाहिए कि जब भी आप खांसें या जब भी आप छींकें तो बराए मेहरबानी अपने चेहरे को और अपने मुंह को ढांपा करें अपने हाथों से, और मास्क का इस्तेमाल इनसे कहा करें कि वो किया करें ताकि जो इनके मुंह से थूक निकलता है तो उसके ज़रात ऐसे ना हो कि वो हवा में चले जाएं और दूसरे लोगों को वो मुतासिर कर लें।
इसके अलावा बीसीजी वैक्सीन भी की जाती है और बीसीजी की वैक्सीन बच्चों से लेकर 35 साल की उम्र तक के लोगों में की जाती है। ये वैक्सीन 35 साल से जो ऊपर के लोग होते हैं तो उसमें इस वैक्सीन का कोई फ़ायदा नहीं होता, इसलिए 35 साल से नीचे जितने भी लोग आते हैं तो उसमें ये वैक्सीन अगर की जाए तो इस बीमारी से ख़ुद को रोका जा सकता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।